महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पद संभालने के बाद चौथी बार ओडिशा के दौरे पर आ रही हैं। राज्य में उनका दो दिवसीय आगमन 26 जुलाई को हो रहा है। इससे पहले वह 4 मई को तीन दिवसीय दौरे पर ओडिशा आई थी। ओडिशा में एक तरफ जहां पूरा देश चंद्रयान तीन के सफल प्रक्षेपण के इंतजार में नजरें गड़ाए बैठा है, वहीं चंद्रयान तीन मिशन के लॉन्चिंग का काउंटडाउन शुरू हो गया है। इससे ठीक पहले प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय रेत कलाकार पद्मश्री सुदर्शन पटनायक ने चंद्रयान तीन की अद्भुत रेत कला को उकेरा है। चंद्रयान तीन आज दोपहर करीब ढाई बजे लॉन्च होगा। भाजपा ने मुर्मू को राष्ट्रपति बनाकर पहले ही संकेत कर दिया था कि अगले चुनाव में उसकी नज़र देश की 10 प्रतिशत आदिवासी आबादी पर है। पिछले चुनाव में आदिवासियों की आरक्षित सैंतालीस सीटों में भाजपा ने 31 सीटें जीती हैं। 2014 में भी 28 सीटें भाजपा को मिली थीं। कांग्रेस ने आज अपनी चार सूत्री मांगों को लेकर मलकानगिरी में 12 घंटे बंद का आह्वान किया है। इन चार सूत्री मांगों में शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार और बिजली की समस्या शामिल है। बंद का आयोजन जिला कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद चंद्र पात्र के नेतृत्व में किया जा रहा है। ओडिशा उच्च न्यायालय ने गुरुवार को कटक की एक पारिवारिक अदालत को अभिनेता से नेता बने अनुभव मोहंती और उनकी अभिनेत्री पत्नी वर्षा प्रियदर्शिनी से जुड़े तलाक के मामले को तीन महीने के भीतर निपटाने का निर्देश दिया है। सूत्रों ने बताया कि हाई कोर्ट ने फैमिली कोर्ट को मामले के संबंध में चार सप्ताह के भीतर जिरह पूरी करने का भी निर्देश दिया है। ओडिशा में राज्य सहकारिता विभाग द्वारा गुरुवार को जारी एक प्रस्ताव में कहा गया है कि ओडिशा सरकार इस खरीफ सीजन से फसल बीमा योजना के तहत किसानों का प्रीमियम हिस्सा अपने संसाधनों से वहन करेगी। बता दें कि 2016 से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पीएमएफबीवाई लागू की गई है। प्रीमियम की अंतर राशि का भुगतान सब्सिडी के रूप में किया जाता है। ओडिशा के बलांगीर जिले के निखिल नगर में एक दिल दहला देने वाली घटना में कक्षा बारहवीं में पढ़ने वाली नाबालिग बच्ची शेषाद्री नाग की घर में घुसकर गला काटकर हत्या कर दी गई। इससे पूरे इलाके में दहशत का माहौल है। घर में माता पिता की गैर मौजूदगी में बच्ची के साथ वारदात को अंजाम दिया गया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। सीईडब्ल्यू की रिपोर्ट के अनुसार बाढ़ के उच्च जोखिम के बावजूद असम, बिहार, उत्तर प्रदेश, ओडिशा और सिक्किम बाढ़ की ईडब्ल्यूएस के मामले में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्यों में शामिल हैं।
हिमाचल प्रदेश उन राज्यों में से एक है जहां प्रारंभिक चेतावनी प्रणालियों की सबसे कम उपलब्धता है। बुर्ला स्थित वीर सुरेंद्र साय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय में इस दौरान कुलपति के लिए गए एक फैसले को लेकर हंगामे का दौर जारी है। इस नए आदेश के मुताबिक अब यहां पढ़ने वाले स्टूडेंट्स कार या बाइक से यूनिवर्सिटी नहीं आ सकेंगे और हॉस्टल में रहने वाले छात्र छात्राएं भी अपने पास साइकिल के अलावा कुछ और नहीं रख सकेंगे। महिला पत्रकार शीला भट्ट ने सालों पहले अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के साथ हुए इंटरव्यू को लेकर कई खुलासे किए हैं। शीला भट्ट ने समाचार एजेंसी को दिए इंटरव्यू में बताया कि छोटा शकील कैसे दाऊद इब्राहिम से डरता था। शीला ने बताया है कि वो अपने पति के साथ दाऊद से मिलने गई थी। फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो ने पीएम मोदी को Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया। फ्रांस द्वारा दिया गया यह सम्मान पीएम मोदी को विभिन्न देशों द्वारा दिए गए शीर्ष अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कारों और सम्मानों की श्रृंखला में एक और सम्मान है। इससे पहले जून 2023 में मिस्र द्वारा ऑर्डर ऑफ द नाइल से भी पीएम मोदी को किया गया था सम्मानित। कथित प्रेमी इस युवती को बेंगलुरु ले गया था और गायब हो गया। आरोप है कि युवती को उसके कथित प्रेमी ने देह व्यापार के दलदल में धकेलने की कोशिश की। वह किसी तरह से बचकर सिलीगुड़ी पहुंची। अब इस युवती का नया ठिकाना सिलीगुड़ी जेल है। सीवीडी आयातित वस्तुओं या उत्पादों पर लगाए गए अतिरिक्त कर हैं जिन्हें उनके गृह देश में सब्सिडी दी जाती है, जिससे उन्हें आयात करने वाले देश के उद्योगों को नुकसान होता है। अप्रैल में डीजीटीआर ने कुछ स्टेनलेस स्टील फ्लैट उत्पादों पर सीवीडी की सिफारिश की। टमाटर की कीमतों में तेजी से कुल महंगाई दर पर खास फर्क नहीं पड़ता है। आलू, प्याज व टमाटर की कीमत खाद्य वस्तुओं की महंगाई दर को प्रभावित करने में भूमिका निभाती है। चालू वित्त वर्ष 2023 से 24 की दूसरी तिमाही जुलाई से सितंबर में खुदरा महंगाई दर 6 प्रतिशत तक पहुंच सकती है। म्यांमार नागरिक दीपक शर्मा, सूरज जायसवाल और शेखोम ब्रूस मैती के खिलाफ विशेष अदालत में आरोप पत्र दाखिल की गई है। इन्हें विभिन्न आतंकी संगठनों के लिए पैसा एकत्रित करने के लिए पकड़ा गया था। एनआईए ने गत वर्ष 9 मार्च को स्वतः संज्ञान लेते हुए मामला दर्ज किया था। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो ने हिंदी में एक ट्वीट किया है। मैक्रो ने ट्वीट में लिखा है कि भारत और फ्रांस 25 साल की रणनीतिक साझेदारी तथा विश्वास और दोस्ती के सदैव मजबूत बंधन का जश्न मना रहे हैं। बता दें कि पीएम मोदी दो दिवसीय फ्रांस दौरे पर हैं। मोदी को फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। लॉस एंजल्स की एक महिला ने प्रस्ताव रखा है कि जो भी उसके लिए परफेक्ट पार्टनर खोज कर लाएगा उसे पाँच हजार डॉलर दिए जाएंगे। साथ ही महिला ने कहा कि वो डेटिंग से थक चुकी है, लेकिन वो 20 साल में लड़के को तलाक दे देंगी। अमेरिका के वर्मोंट में आई बाढ़ के कारण पूरे शहर में भारी नुकसान हुआ है।
हालांकि इसमें किसी के घायल होने या मारे जाने की सूचना नहीं मिली है। फिलहाल स्थानीय मौसम विभाग के जानकारी के मुताबिक रविवार को शहर में एक बार फिर भारी बवंडर आ सकता है, जिसके कारण एक बार फिर बाढ़ आ सकती है। यूरोप इस समय गर्मी की मार झेल रहा है। मौसम वैज्ञानिकों का मानना है कि दक्षिणी यूरोप में हफ्ते के अंत में भीषण गर्मी पड़ने वाली है। वहीं दूसरी तरफ स्पेन के ग्रेनाडा प्रांत के लोजा गांव में सोमवार को तापमान 45 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। ड्राई स्कैल्प के कई कारण हैं। इनमें बालों को साफ न रखना, पर्याप्त पानी न पीना और प्रदूषण आदि कारक शामिल हैं। सोरायसिस जैसी स्वास्थ्य स्थितियों के कारण भी सिर की त्वचा शुष्क हो सकती है। इसके लिए आप घर पर ही कुछ घरेलू उपचार अपना सकते हैं, ये आपके बालों के लिए अच्छा है। आइए जानते हैं। इन दिनों भारत तेजी से ग्लोबल डायबिटीज कैपिटल बनता जा रहा है। यहाँ न केवल मधुमेह के रोगियों की संख्या बढ़ रही है, बल्कि यह बहुत कम उम्र के लोगों में भी तेजी से फैल रहा है। ऐसे में जरूरी है इसे कंट्रोल करने के लिए उचित कदम उठाए जाएं। इस समस्या से बचने के लिए आज ही इन आदतों को सुधारें। आयुर्वेद में कई सारी ऐसी औषधियां हैं जो बीते कई वर्षों से विभिन्न रोगों के लिए इस्तेमाल की जा रही है। अश्वगंधा इन्हीं में से एक है जिसे इम्यूनिटी बढ़ाने और तनाव को कम करने के लिए जाना जाता है। शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने के साथ अश्वगंधा और भी कई फायदे पहुंचाता है। आईपीएल के दो स्टार खिलाड़ियों ने मैच विनिंग हुए लीग के पहले मैच में टेक्सास सुपर किंग्स को उनहत्तर रन से जीत दिलाई है। डेवोन कॉनवे ने सैंतीस गेंदों में अर्धशतक जड़ा। दूसरी तरफ डेविड मिलर ने भी अर्धशतक जड़ा। यशस्वी ने वेस्टइंडीज के खिलाफ पहले टेस्ट मैच दूसरे दिन शानदार शतक जड़ा है। यशस्वी पदार्पण टेस्ट में शतक लगाने भारत के सत्रहवें बल्लेबाज हैं। वह ये उपलब्धि प्राप्त करने वाले तीसरे आरंभिक बल्लेबाज हैं। पहले विकेट के लिए दो सौ उनतीस रन की साझेदारी की, जो वेस्टइंडीज के विरुद्ध किसी भी भारतीय जोड़ी की सर्वोच्च साझेदारी है। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप नया चक्र शुरू हो चुका है। इस वक्त भारत और वेस्टइंडीज के बीच टेस्ट सीरीज जा रही है। इस टेस्ट सीरीज बीच आईसीसी ने स्लो स्लो ओवर में एक बड़ा बदलाव किया है। अदा शर्मा की फिल्म द स्टोरी साल 2023 की ब्लॉकबस्टर ब्लॉकबस्टर फिल्म। कम बजट में बनी इस फिल्म ने कई सौ करोड़ कमाए। हालांकि सफलता के साथ साथ फिल्म को खूब विवाद भी झेलना पड़ा। चंद्रयान तीन आज दोपहर को लॉन्च होने वाला है। चंद्रयान दो के फेल होने के चार साल बाद पूरी तैयारी के साथ ISRO Chandrayaan-3 को पूरा करने की योजना बनाए हुए हैं। हाल ही में अक्षय कुमार ने भी इस मिशन पर खुशी जताई है।
साथ ही अपना चार साल पुराना ट्वीट फिर से शेयर किया है। प्रभास और कृति सेनन स्टारर आदिपुरुष के मेकर्स को इस माइथोलॉजिकल फिल्म की रिलीज के बाद काफी आलोचना झेलनी पड़ी। अब हाल ही में सीरियल देवों के देव महादेव फेम मोहित रैना ने फिल्म की नाकामयाबी पर तंज कसा है। उन्होंने मेकर्स पर ताना मारते हुए एक ऐसा उदाहरण दिया जो आपका भी दिल छू लेगा। बॉलीवुड एक्ट्रेसेस आलिया अभिनेत्री होने के साथ साथ जमीन से जुड़ी रहने वाली शख्सियत भी हैं, जिसका नज़ारा एक लेटेस्ट वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है। हालांकि इस वीडियो के चलते वह बुरी तरह ट्रोल भी हो रही हैं। यहाँ देखिए वो क्लिप। टॉम क्रूज की much awaited film Mission Dead Reckoning Part One release हो चुकी है। दुनिया भर में फिल्म को अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। भारत में भी मिशन इम्पॉसिबल कर रही है। फिल्म में तगड़ी स्टार कास्ट देखने को मिल रही है। Opening day Impossible Dead Reckoning Part One ने 10 करोड़ के ऊपर कमाई की।